हे दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल info pride में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज है छत्तीसगढ़ का एक प्रमुख त्यौहार जिसको बोला जाता है अक्षय तृतीया। उसी को हम छत्तीसगढ़ी में बोल देते हैं अक्ति का त्यौहार। जी हाँ दोस्तों, जितने भी मोर छत्तीसगढ़ी संगवारी मन है वो मन ला अक्ति त्योहार के बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज ईद भी है तो आज जितना भी मोर मुस्लिम भाई देखैया है वो सब मन ला ईद के बहुत बहुत मुबारकबाद। वैसे तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं और छत्तीसगढ़ की जो परंपरा है वो काफ़ी विशाल परंपरा है और इसमें बहुत सारे त्योहारों को बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। सभी त्यौहार छत्तीसगढ़ में हो या चाहे भारतवर्ष में हो, अपने आप में अनूठे होते हैं और सबकी अलग अलग महत्व होती है। लेकिन जो अक्षय तृतीया या अक्ति का जो त्यौहार होता है छत्तीसगढ़ में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन किसान भाई अपने खेत में धान की बुआई की शुरुआत करते हैं और ऐसा माना जाता है कि इसी दिन कोई भी कार्य किया जाए उसके लिए मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। मतलब ये ऐसा दिन होता है कि आज के दिन कुछ भी कार्य करें वो सफल जरूर होगा, ऐसा माना जाता है। किसान जो भाई होते हैं वो अक्षय तृतीया की एक रात पहले ही धान को एक थाली में सजाकर उसकी पूजा अर्चना करके भगवान के सामने रख देते हैं और अगले दिन जब अक्षय तृतीया का त्यौहार होता है सुबह सुबह पाँच बजे उसको अपने खेत में बो देता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान उस धान में अपना आशीर्वाद देते हैं जिसे किसान अपने खेत में बो देता है ताकि उसका फसल अच्छा हो। मतलब कि, कि आज ही के दिन से शुरुआत हो जाती है खेती किसानी की। आज ही के दिन हमारे पूर्वजों को भी समर्पित होता है, जिनमें हम उनको याद करते हुए उनको जल अर्पित करते हैं। इसको भी मैं पूरा आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से होता है, तो वीडियो में बने रहें और बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हमारे पूर्वज या पितृगण जिनको बोलते हैं उनको जल चढ़ाने के लिए ये जो पौधा है जिसका मुझे नाम अभी याद नहीं आ रहा है, इस पौधे को ज़मीन में गाड़ कर चावल, दाल, तिलहन और तिल आदि टाइप के जो मिक्सर होते हैं उनको डालकर इसमें जल चढ़ाया जाता है। अभी हम इस लोटे से जल चढ़ाएंगे। इसके जगह में मिट्टी के घड़े का उपयोग किया जाता है, क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो उसको मिलना संभव नहीं है, इसलिए आज हम इस लोटे से ही जल अर्पण करेंगे। अभी हम जा रहे हैं तालाब नहाने के लिए और आज का दिन इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि आज के दिन को भगवान श्री परशुराम जी के जयंती के रूप में मनाया जाता है। साथ ही आज ही के दिन से जगन्नाथ भगवान के सारे रथों को तैयार किया जाता है और बद्रीनाथ धाम के कपाट को आज खोला जाता है। तो और भी ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिनके कारण आज के दिवस को इतने हर्षोल्लास से मनाया जाता है। हमारे छत्तीसगढ़ में इसको गुड्डे और गुड़िया के विवाह के रूप में भी मनाया जाता है, जहां पर छोटे बच्चे लोग अपने खिलौने से बने गुड़िया और गुड्डे की विवाह प्रसंग को रचते हैं और जश्न मनाते हैं। अभी हम पहुंच गए हमारे गांव के तालाब और यहाँ पर हम स्नान करेंगे और गीले कपड़ों में ही अपने पितृदेवों को जल अर्पण करेंगे। जल अर्पण के पश्चात आप देख रहे हैं मैंने लोटे में पानी भर लिया है। ऐसा माना जाता है कि जल अर्पण के पश्चात पानी घर लाने से वो अमृत तुल्य हो जाता है। क्योंकि अभी मेरे पास लोटा है इसलिए लोटे में लेके आ रहा हूँ। अगर यही चीज़ मिट्टी का घड़ा होता तो इसको कंधे में लेकर हमको घर आना रहता है। घर आने के बाद जो घर के बड़े होते हैं वो गृह देवता का पूजा करते हैं और गृह देवता को भोग लगाने के लिए शुद्ध घी में भुना हुआ महुआ को चढ़ाया जाता है। साथ ही जो शुद्ध घी में बना हुआ चावल आटे का चीला बनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसको शुद्ध घी में ही बनाया जाता है क्योंकि इसको देवता में चढ़ाना होता है। और आप देख सकते हैं किस तरीके से इसको बनाया जाता है। जैसा कि देख रहे हैं मेरे पिताजी यहाँ पर गृह देवता का पूजन कर रहे हैं और साथ ही मैं जो तालाब से लोटे में पानी लेकर आया था उसको मैं सारे घर में छिड़क रहा हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया था कि यह पवित्र पानी होता है।
तो देखा आपने किस तरीके से हम अपने पूर्वजों को याद करते हुए आज का दिन या आज का त्यौहार हम मनाते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.